जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग CTET Paper 2 के लिए मैथ साइंस की प्रैक्टिस में अपना जो कोर्स कर रहे हैं कंप्लीट, उसमें हम लोगों ने साइंस चैप्टर में फोर्स तक कर लिया था। तो आज फोर्स चैप्टर का ही एक सब पार्ट का एक तरह से है जिसको हम लोग FRICTION बोलते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। जैसा कि हमने देखिए फोर्स का कल डिस्कस किया था, तो उसमें कॉन्टैक्ट फोर्स का एक टाइप था FRICTION, उसी के उसी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक सेट में एक ना एक क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं क्या-क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले मैं उस पर बात कर लेता हूँ, ठीक। तो आ जाइए दिखा देता हूँ एक बार स्लाइड्स में क्या-क्या बताने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले हम FRICTION के जो थ्योरी है उसको डिस्कस करेंगे, उसके टाइप को डिस्कस करेंगे, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देन हम उसके इम्पोर्टेंस की बात करेंगे, एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बात करेंगे, और फिर हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे। बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो किसी CTET के किसी न किसी सेट में पूछे गए हैं उनके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, और कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन जो अलग से हैं बाहर से वो भी हम लोग इस अपने वीडियो में देखेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आ जाइए हम लोग क्लास को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, आ जाइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए FRICTION क्या होता है। FRICTION देखिए, जब भी कोई ऑब्जेक्ट, कोई वस्तु रखी होती है या मोशन कर रही होती है तो उसको एक रोकने के लिए फोर्स काम करता है। किधर काम करता है? अपोजिट डायरेक्शन, मोशन के विपरीत दिशा में, ठीक है ना। अब FRICTION जैसे देखिए ये ब्लॉक है, ये मैंने एक इमेज लगा रखी है, ये एक ब्लॉक है, ये पर्सन इस ब्लॉक को इधर राइट साइड अपनी साइड खींच रहा है अगर, तो इस पे देखिए, और इधर से कोई अगर धक्का दे रहा है या पुशिंग फोर्स, तो ये इस पे तो पुलिंग फोर्स लग रहा है, तो मोशन जो होगा इधर डायरेक्शन में जा रहा है। तो FRICTION क्या करता है, इसका अप्रोच करता है, मतलब इसको आगे बढ़ने से रोकने की कोशिश करता है। इस बल को ही हम लोग FRICTION बोलते हैं। इसका डायरेक्शन क्या होगा, मोशन के विपरीत दिशा में होगा, ठीक है। और FRICTION का उपजने का कारण क्या है, FRICTION को हिंदी में घर्षण बोलते हैं, इसका रीजन क्या होता है, ठीक है ना। तो ये देखो, जितना ज्यादा सरफेस अनियमित होगा, मतलब जितना ज्यादा खुरदुरा सरफेस होगा, उतना ही उस सरफेस का सरफेस का जो घर्षण अधिक होगा, ठीक है ना। अब देखिए घर्षण जो है एक हमारा कांटेक्ट फोर्स है, मतलब संपर्की बल है, ठीक है। घर्षण बल जो होता है संपर्क में आए दोनों सतहों पे काम करता है। जैसे अगर मैं अपने हाथों को इस तरह से रगड़ूंगा तो इस हाथ पे भी FRICTION वर्क करेगा और इस हाथ पे भी, दोनों संपर्की ऑब्जेक्ट पे FRICTION वर्क करता है। अगर क्वेश्चन बनता है कि किस ऑब्जेक्ट पे काम करता है तो दोनों पे ही काम करता है, ठीक है। तो रीजन हम समझ गए, इसका कारण क्या होता है FRICTION के उपजने का, तो ये होता है इरेगुलरिटीज, मतलब अनियमितता, जो सरफेस की अनियमितता के कारण जो होता है घर्षण जो है जन्म लेता है, ठीक है। ये हो गया। अब देखिए और क्या होता है, इसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं। जैसे FRICTION, पहले देखिए इसके एडवांटेज के बारे में भी देख लेते हैं।
और उसके बाद टाइप्स। पहले हम ये देख लेते हैं एक सेकंड कि इसको हम लोग कम कैसे करेंगे, FRICTION को कम कैसे किया जा सकता है। तो देखिए FRICTION को कम करने के लिए कई सारे तरीके होते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है लुब्रिकेंट। लुब्रिकेंट को हिंदी में जो बोलते हैं स्नेहक का इस्तेमाल। अब स्नेहक क्या होता है, तो जैसे तेल हो गया, ग्रीस हो गया, मोबिल ऑयल हो गया, इन सारी चीज़ों को हम लोग स्नेहक बोलते हैं। इन्हें दो सरफेस के बीच में लगाने से क्या होता है, घर्षण कम हो जाता है। जैसे आप लोग कभी-कभी देखते होंगे जो दरवाज़ा होता है हमारे घर का, अगर उसको बंद करते हैं तो कई बार वो बहुत आवाज़ करता है या बहुत टाइट बंद होता है, तो ये रीजन होता है घर्षण का। अगर उसमें हम लोग ऑयल या फिर कोई ग्रीस वगैरह लगा देते हैं तो दरवाज़ा जो होता है आसानी से खुलने लग जाता है, ठीक है ना। तो ये किसकी वजह से, यहाँ पे FRICTION लेस करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, स्नेहक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। दूसरा क्या इस्तेमाल करते हैं, बॉल बेरिंग। बॉल बेरिंग क्या होता है, जैसे देखिए आप लोगों ने जैसे साइकिल वगैरह या मोटरसाइकिल में देखा होगा, जब साइकिल चलती है तो उस पे इस तरह से बॉल बेरिंग्स बने होते हैं, लगे होते हैं उसमें, जो उनके चक्कों में जो उनका टायर्स होता है, रिंग्स होते हैं, उसमें इस तरह से बॉल्स लगी होती हैं। ये क्या काम करते हैं, ये फिसल करके चलती हैं, तो अब ये FRICTION को क्या करती हैं, घटाने का काम करती हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया। तो इसको रिड्यूस कैसे करते हैं ये हम लोगों ने समझ लिया। FRICTION को रिड्यूस करने के लिए स्नेहक किया। और एक इंपॉर्टेंट स्नेहक और होता है जिसका इस्तेमाल किया जाता है, वो क्वेश्चन पूछा जाता है, आ, उसका नाम है जो पेंसिल में आता है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट पाउडर भी एक स्नेहक का काम करता है, मतलब रिड्यूसिंग एजेंट, इसका FRICTION को कम करने का काम करता है, ठीक है ना। ये हो गया हमारा। अगर जैसे हम FRICTION को बढ़ाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि ये सरफेस, किसी भी सरफेस का FRICTION मतलब घर्षण बढ़ जाए, तो उस कंडीशन में क्या करना होता है ना, सरफेस को खुरदरा करना पड़ता है। जितना ज़्यादा खुरदरा सरफेस होगा या खांचेदार होगा या छोटे-छोटे गड्ढे ब्लॉक्स होंगे, तो ऐसा सरफेस में FRICTION सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है ना। तो आई होप FRICTION से ये बातें समझ में आ गई। अभी हम इसके टाइप को डिस्कस कर लेंगे और एडवांटेज और डिसएडवांटेज को भी डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, एक क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछा गया था, पहले मैं उसका कॉन्सेप्ट आप लोगों से डिस्कस कर देता हूँ। उसमें क्वेश्चन में था कि अगर सपोज कोई टेबल है, ठीक है ना, टेबल पे कोई बुक, जैसे मेरे सामने टेबल है, इस पे लैपटॉप रखा हुआ है, तो इस पे कौन कौन से फोर्स वर्क कर रहे हैं। जब भी किसी टेबल पे कोई ऑब्जेक्ट रखा होता है, जैसे ये टेबल है, इस पे ये हमारा कंप्यूटर हमने बना दिया, ये रखा हुआ है, या कोई बुक रखी होती है, तो इस पे कौन सा फोर्स वर्क करता है। एक तो देखिए ग्रेविटी, ग्रेविटी जो है नीचे की तरफ काम करती है, दूसरा नॉर्मल फोर्स ऊपर की तरह काम करता है, इसे बैलेंस रखने के लिए, तभी कोई वस्तु कहीं स्थित में रहती है जब उसमें ऊपर और नीचे दोनों बैलेंस फोर्स काम करता है। मैंने फोर्स वाले चैप्टर में बैलेंस और अनबैलेंस फोर्स पे डिस्कशन कर रखा है, आप लोग अगर नहीं देखे तो पहले उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा, ठीक है ना। तो यहाँ तक डिस्कशन हो गया। अब हम लोग देख लेते हैं इसके टाइप से। अब ये देखिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा यहाँ से हर एक सेट में कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए FRICTION क्या होते हैं, ये तीन टाइप के FRICTION को हमें पढ़ना है, ठीक है। जो देखिए FRICTION तीन टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा स्टैटिक FRICTION, ठीक है ना, स्टैटिक FRICTION अभी हम इनको डिस्कस करते हैं ये होते क्या है। उसके बाद दूसरा हमारा होता है स्लाइडिंग FRICTION और एक होता है रोलिंग FRICTION. इनको हिंदी में क्या नाम है, स्टैटिक FRICTION को हम लोग स्थैतिक FRICTION भी कहते हैं, मतलब स्थिति वाला, ठीक है ना। दूसरा स्लाइडिंग FRICTION को गतिक FRICTION भी कहा जाता है और रोलिंग FRICTION को हम लोग लोटनी FRICTION या लोटनी घर्षण कहते हैं, ठीक है ना। अब ये जनरेट कैसे होते हैं, जैसे मान लो कोई ब्लॉक है, कोई भी चीज है, कोई गाड़ी खड़ी है, कोई साइकिल खड़ी है, कोई बेड रखा हुआ है, कुछ भी चीज है, पहले से अगर स्थिति में है, मतलब स्टॉप है, चल वो कुछ नहीं रहा है, ठीक है ना, तो इस कंडीशन में जो फोर्स हम अप्लाई करते हैं तो उसके अप्रोच में जो FRICTION फोर्स लगता है इसकी स्थिति के कारण, इसको हम लोग स्टैटिक FRICTION बोलते हैं, ठीक है ना। तो स्टैटिक FRICTION समझ में आ गया होगा कि स्थिति, वस्तु के स्थिति के कारण जो FRICTION जनरेट होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैटिक FRICTION बोलते हैं, ठीक है। अब आ जाता है स्लाइडिंग FRICTION. अब देखिए क्या होता है, इसी ऑब्जेक्ट पे अगर हम फोर्स को थोड़ा और बढ़ा दें, मान लो पहले 10 न्यूटन लगा रहे थे तो FRICTION इसका अप्रोच कर दिया, स्थिति बनी रही। अगर हम उससे ज्यादा लगा दिए, 10 न्यूटन से मान लो 20 न्यूटन लगा दिए, तो अब ये ब्लॉक क्या होगा, फोर्स के डायरेक्शन में मूव कर जाएगा, ठीक है ना। तो जब मूव कर जाएगा मतलब स्लाइड कर गया, खिसक गया, तो ऐसे फ्रिक्शंस को हम लोग क्या बोलते हैं, स्लाइडिंग फ्रिक्शंस बोलते हैं, ठीक है ना, या गतिक घर्षण बोलते हैं। क्यों? क्योंकि अब ये घर्षण गति के कारण हुआ है, ठीक है ना। अब ये चीज का ध्यान रखना है, अगर ऑब्जेक्ट हमारा राइट में मूव करेगा तो घर्षण किधर लगेगा, लेफ्ट में लगेगा, ठीक है। एक ये हो गया। और रोलिंग FRICTION क्या होता है कि अगर कोई रोटेटेबल बॉडी है जिसको हम लोग घुमा करके ले जाते हैं, वो इस तरह से घूमती हुई जाती है, तो उस कंडीशन में जो FRICTION जनरेट होता है उसको हम लोग रोट, रोलिंग FRICTION या फिर लोटनीय FRICTION या घर्षण कहते हैं, ठीक है ना। अच्छा, अगर मैं आप लोगों से ये पूछूं कि कोई साइकिल है, साइकिल के पहिए में किस डायरेक्शन में FRICTION काम करेगा, तो ये लोग, ये आपको क्वेश्चन बताना है। देखिए क्या होता है, साइकिल जो होती है हमेशा ट्रेवल किधर की तरफ करती है, उसके टायर्स जो होते हैं आगे आगे जाते हैं, ठीक है ना। ये आगे इस तरह से FRICTION करेगा, आगे की तरफ टायर जाएगा, तो सॉरी आगे नहीं, इस तरह से जाएगा टायर, मतलब इधर मूव कर रहे हैं पीछे की तरफ, ऐसे नीचे से ऊपर कर रहे हैं, ठीक है ना। तो घर्षण किधर काम करेगा, इधर साइड काम करेगा। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना।
ये हमने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए किसमें कौन ज्यादा है कौन कम है, ये रिलेशन आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से याद कर लेना है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कौन सा FRICTION होता है, स्टैटिक होता है, मतलब कि स्थैतिक FRICTION जो होता है, घर्षण जो होता है वो सबसे अधिक होता है। उसके बाद गतिक घर्षण आता है, फिर लोटनी घर्षण आता है। इसको चाहे आप लोग रटो चाहे जैसे भी करके ये याद कर लो, क्योंकि अभी मैं आप लोगों के सामने क्वेश्चन दिखाऊंगा, बहुत बार पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा स्थैतिक, गतिक, लोटनी, इस तरह से चाहे याद कर सकते हैं, स्टैटिक और स्लाइडिंग और रोलिंग, एस एस आर, इस तरह से, या इस तरह से आप चीजों को याद रख सकते हैं, ठीक है ना। आ जाइए आगे की चीजों को हम लोग डिस्कस करते हैं। अच्छा देखिए, FRICTION क्या जरूरी भी है या जरूरी नहीं है, एडवांटेज क्या है इसके और इसके क्या डिसएडवांटेज है, ठीक है ना। देखिए किसी ने इसके बारे में ये कहा है, friction is called a necessary evil, एक ऐसा गलत चीज है जो बहुत जरूरी भी है FRICTION, इस तरह से कुछ वर्ड इसके लिए यूज हुए हैं, ठीक है ना। तो इसका एडवांटेज भी होता है और इसका डिसएडवांटेज भी होता है, ठीक है। एडवांटेज की बात करें, अगर दुनिया में FRICTION नहीं होता तो हम आसानी से मोशन नहीं कर पाते, चल नहीं पाते, रन नहीं कर पाते, ठीक है ना। ये तो ये हो गया रनिंग में, हमें वॉकिंग में। दूसरा, अगर FRICTION नहीं होता तो ये जो मैं पेन से लिख रहा हूँ ना, तो ये भी हम लिख नहीं पाते। FRICTION की वजह से ही हम लोग लिखना, या ये मैं पेन पकड़े हुए हूँ, होल्ड किया हुआ हूँ, तो FRICTION की वजह से, ठीक है ना। तो FRICTION की ये सारे एडवांटेज होते हैं, ठीक। अब क्या कह रहा है, अब इसका डिसएडवांटेज देख लेते हैं। डिसएडवांटेज का ये मतलब होता है ड्यू टू FRICTION क्या होता है, हमें एक्स्ट्रा एनर्जी किसी काम के लिए यूज करना पड़ता है। सपोज ये ब्लॉक रखा हुआ है, अगर इसमें FRICTION काम नहीं करता, इसको हम थोड़ा सा धक्का देते तो ये बहुत तेजी से भाग जाता, ठीक है ना। तो हमारी, हमें FRICTION की वजह से ज्यादा एनर्जी देनी पड़ रही है, तो एक तरह से ये डिसएडवांटेज हो गया, ठीक है। और क्या होता है देखिए, और बहुत सारे देख दे रखा है, it cause wearing and tear of machine. अच्छा देखो, मशीनों में जो नुकसान होता है, टूट फूट होती है, कोई मशीन चल रही है तो वो घर्षण की वजह से होता है, ठीक है ना। अगर घर्षण नहीं होता तो वो नहीं होते। तो एक कुल मिलाकर के जितना ज्यादा इंपॉर्टेंस है FRICTION का, उतना ही उसका डिसएडवांटेज भी है, ठीक है ना। तो ये बात आप लोग याद रखेंगे, ये मैंने पूरा पेज लगा रखा है, यहाँ से आप लोग पढ़ भी लेंगे, ठीक है। ये पर वैसे आप लोगों को देखते ही समझ में आ जाएगा क्या किस जगह पे इसके एडवांटेज है और किस जगह पे इसके डिसएडवांटेज है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया, आगे अपने टॉपिक्स देख लेते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, बात करते हैं क्वेश्चंस की। जो कुछ थ्योरी बची होगी हम लोग अभी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, तो उसके थ्रू हम लोग क्या करेंगे, उसकी बात कर लेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, सारे क्वेश्चन पीवाईक्यू हैं, प्रीवियस ईयर के हैं, और कंटेंट जितने भी मैंने लिए हैं सारे एनसीईआरटी बेस्ड कंटेंट है आपके, ठीक है।
तो देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, उपयोगी परिणाम के लिए निम्नलिखित में से कौन सी क्रियाकलाप, मतलब कौन सा वर्क स्ट्रेटजी घर्षण को कम करने के लिए किया जाता है, मतलब घर्षण को घटाने के लिए हम लोग क्या-क्या काम करते हैं। ठीक है, अब देखते हैं, कह रहा है पहला ऑप्शन जूते के तलवों पर खांचे बनाना, ये तो घर्षण बढ़ा देगा, तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। दूसरा क्या कह रहा है, ट्रकों के टायरों को खांचेदार बनाना, ये भी घर्षण को बढ़ाने के लिए किया जाता है, जितना खुरदरा होगा उतना घर्षण ज्यादा होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। अब क्या कह रहा है, स्वचालित वाहनों में ब्रेक पैड का उपयोग करना, ब्रेक पैड जो होता है वो भी खुरदरा होता है, वो घर्षण बढ़ाता है, ठीक है ना, तो ये भी आंसर नहीं होगा। आगे क्या कह रहा है, मशीन पार्ट के बीच में ग्रेफाइट का उपयोग करना, अभी मैंने आप लोगों से बताया कि जो ग्रेफाइट होता है वो भी रिड्यूसिंग एजेंट होता है, किसका, FRICTION का, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आज ये कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं। इस, इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा संबंध घर्षण के परिमा-, परिणाम के बारे में सही है, which of the following relation is true regarding magnitude of friction. तो बताइए, अभी मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था कि इसको अच्छे से याद करना था। सबसे ज्यादा मैग्नीट्यूड किसका बताया था मैंने, स्टैटिक का। उसके बाद किसका बताया था मैंने, याद कीजिए, स्लाइडिंग का। उसके बाद किसका था, रोलिंग FRICTION का, ठीक है ना। अच्छा, कई जगह आपको ये देखने को मिलेगा, इस तरह से ऑप्शन दे देगा कि स्लाइडिंग, अ, और इज इक्वल टू ये स्टैटिक ग्रेटर देन रोलिंग, ये भी गलत होता है। या अगर आपको दे दे स्टैटिक जो होता है बराबर होता है रोलिंग के और, और ये स्टैटिक ग्रेटर होता है और, अ, इसमें से किस तरह से इक्वल दे देगा, तो ये भी गलत होता है। केवल ये रिलेशन आपका सही होगा। तो देख लीजिए इसमें कौन से में है, पहला कह रहा है स्टैटिक ग्रेटर रोलिंग, ये तो रिलेशन नहीं था। स्टैटिक स्लाइडिंग रोलिंग दोनों में ग्रेटर का साइन है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, इनको हम डिस्कस कर लेते हैं। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपने। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, लकड़ी का एक टुकड़ा मेज पर विरामावस्था में है, ठीक है, कोई लकड़ी का टुकड़ा है विरा-, विरामावस्था पर मेज पर है, निम्नलिखित में से कौन सा बल उस पर कार्य कर रहा है। तो अभी मैंने बताया कोई भी टेबल के ऊपर लकड़ी का टुकड़ा हो, लैपटॉप हो, बुक्स हो, कुछ भी इस तरह का क्वेश्चन बनता है तो उस पर एटलीस्ट दो फोर्स तो काम करते हैं, एक ग्रेविटेशनल, दूसरा हमारा कौन सा काम करता है, नॉर्मल, जिसको अभिलंब बल भी कहा जाता है या सामान्य बल भी कहा जाता है, ठीक है। तो केवल गुरुत्वाकर्षण तो है नहीं, गलत हो गया। गुरुत्वाकर्षण बल एवं सामान्य मतलब normal force, gravitational force and normal force, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया। आ जाइए आगे के, आगे के आप लोग ऑप्शंस देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं अपने।
देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन को आराम से पढ़िएगा और समझ करके आंसर कीजिएगा, ठीक है। एक बार क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा तो पूरा माइंड में वो बस जाए आपके, ठीक। देखिए कह रहा है घर्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। इसमें से कौन सा कथन गलत। देखिए मैंने आंसर को हल्का सा पहले से टिक कर रखा है, इसके पीछे रीजन ये है कि आप लोग लाइव नहीं है तो मुझे पता नहीं चलता। कई बार होता है ह्यूमन एरर की वजह से कुछ चीजें गलत टिक हो जाती है, इसलिए मैंने पहले से ही आंसर को सही करेक्ट टिक कर रखा है ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। देखिए इसमें क्या कह रहा है, घर्षण के संबंध में संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है। ये देखिए ध्यान से देखिएगा, गलत के बारे में पूछ रहा है। पहला कह रहा है स्थैतिक घर्षण से सर्पी घर्षण थोड़ा ही निम्न होता है, सही बात है, कम होता है, बस थोड़ा सा ही कम होता है, ये भी सही है। सर्पी मतलब कि rolling friction, rolling friction is less than the sliding friction, सही है, रोलिंग सबसे लास्ट में आया था, ये भी सही है। इसने गलत पूछा है, कह रहा है घर्षण बल किसी द्रव्य में वस्तु के आकार पर निर्भर नहीं करता, ये गलत बात है, ठीक है ना, और गलत ही सही आंसर है, इसका गलत आंसर पूछा गया तो ये सही हो जाएगा हमारा आंसर, क्योंकि जो घर्षण बल होता है वस्तु के आकार पर ही निर्भर करता है। जैसे कोई रोटेबल बॉल है तो उसको लुढ़काना आसान है, उसका घर्षण कम होता है। वहीं पे अगर चरकुन्ना मतलब चार पाए वाला क्यूबिकल ब्लॉक है तो उसका घर्षण ज्यादा हो जाता है। तो ये आकार पर और उसके मास पे दोनों पे डिपेंड करता है, ठीक है ना। तो हमारा सही आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, देखते हैं इसमें क्या कह रहा है। देखिए कह रहा है कि आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. ये क्वेश्चन पढ़ते टाइम इस चीज का ध्यान दिया करिए, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन आते हुए गलत हो जाते हैं कि आपसे गलत पूछा या सही पूछा। ये देखिए बहुत दे रखा है, क्या हमें गलत कथन पता करना है। पहला कथन दे रखा है पृथ्वी पर संपर्क में रखे दो पृष्ठों के बीच घर्षण कभी भी सम, समाप्त नहीं हो सकता। बहुत ही अच्छी बात कही है, ये कभी समाप्त नहीं हो सकता, तो ये हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि सही बातें आंसर नहीं, हमें गलत बातों का आंसर देना है। ये हो गया। कह रहा है लोटनी घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, ये भी सही बोला है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। कह रहा है किसी तरल में गति करते किसी पिंड पर घर्षण बल उसकी आकृति पर निर्भर करता है, बिल्कुल सही कहा है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। आकृति मतलब गोल है या चौकोन है, त्रिभुजाकार है, कैसी है, तो उससे भी घर्षण पर फर्क पड़ता है। अगला आंसर क्या कह रहा है, बाल बियरिंग का उपयोग मशीनों के भागों के बीच घर्षण में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। क्या बताइए, हमने ये बताया वृद्धि होती है? नहीं, घर्षण को कमी करने के लिए, घर्षण को कम करने के लिए हम लोग बाल बेयरिंग इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या है, गलत है, और गलत वाला ही हमारा आंसर है, क्योंकि उसने गलत ही पूछा है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आ जाइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
इस क्वेश्चन में देखिए, सॉरी ये मिनिमाइज हो गया और हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इस क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है कि <clears throat> निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। यहाँ देखिए सही की बात किया हुआ है, कह रहा है स्थैतिक घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है, static friction is smaller than sliding friction. नहीं, स्टैटिक जो होता है ग्रेटर होता है स्लाइडिंग से, फिर होता है हमारा रोलिंग, ठीक है ना, ये स्टैटिक है और ये स्लाइडिंग है, फिर रोलिंग है, तो ये तो गलत हो गया, हमसे सही पूछा है। कह रहा है कि rolling friction is more than the sliding, नहीं ये तो सबसे कम है, तो ये भी गलत हो गया। फिर क्या कह रहा है, static friction is smaller than the sliding friction, नहीं भाई स्टैटिक तो ग्रेटर है, स्मॉलर क्यों है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। अगला क्या कह रहा है, स्लाइडिंग FRICTION इज मोर, ठीक है स्लाइडिंग जो है, स्लाइडिंग जो है मोर है than the rolling friction, sliding वाला रोलिंग से ज्यादा है, सही है इतनी बात। और फिर कह रहा है but less than the static, तो ये बीच वाले की बात कर रहा है, तो ये स्टैटिक से तो कम है लेकिन रोलिंग से ज्यादा है, तो यही आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। हिंदी में देख लीजिए, कह रहा है सर्पी घर्षण लोटनिक घर्षण से अधिक होता है परंतु स्थैतिक घर्षण से कम होता है, बिल्कुल करेक्ट बात है, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आ जाइए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इसमें देखते हैं क्या कह रहा है। देख लीजिए, कह रहा है कि गिरती हुई वस्तु पर वायु घर्षण होता है। देखिए जब भी कोई वस्तु ऊपर से गिरेगी, ठीक है ना, तो वायु को जो घर्षण लगता है, ग्रेविटी अपने नीचे तरफ खींचती है और ऊपर की तरफ लगता है, ठीक है ना। तो जो वस्तु पर घर्षण लगता है वह ये गुरुत्व के विपरीत लगता है, मतलब अपोजिट टू ग्रेविटी लगता है, ठीक है ना। एयर FRICTION की बात करें तो किधर लगेगा, ग्रेविटी के अपोजिट लगेगा। ये भी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं बहुत बार, ठीक है। आ जाइए और क्वेश्चंस देख लेते हैं। इस चैप्टर में आपको सारे पीवाईक्यू हमने निपटा दिए हैं, ठीक है। अब क्या कह रहा है, अपने कमरे के फर्श पर रखी किसी विशाल बॉक्स को सरकाने के लिए रेशमा को निम्नलिखित बलों में से किसे अधिक बल लगाना होगा। अच्छा बताइए, घर में अगर कोई बॉक्स रखा हुआ है ये, तो इसका मतलब ये अपनी स्थिति में है, स्टैटिक पोजीशन में है। और हमने अभी यही देखा था कि तीनों तरह त-, तरीके के FRICTION में सबसे ज्यादा परिणाम किसका होता है, हमारा स्टैटिक का होता है। तो अगर हमें इसको उठाना है या इसको घिसकाना है, मूव कराना है, तो सबसे अधिक बल हमें स्टार्टिंग में ही लगाना पड़ेगा, मतलब स्थैतिक घर्षण के विरोध में लगाना पड़ेगा। तो इसका आंसर जो करेक्ट हो जाएगा स्थैतिक घर्षण हो जाएगा, स्टैटिक FRICTION हो जाएगा, ठीक है ना। आप लोगों ने देखा होगा जब हम साइकिल स्टार्ट करते हैं तो हमें जब साइकिल चलाना शुरू करते हैं ना, स्थिति से जैसे ही उसको मोशन में लेते हैं उस टाइम सबसे ज्यादा बल लगाना पड़ता है अपने पैरों से, और जब चलने लगती है तो बहुत आसानी से देखो तो हल्का हल्का टच करते जाओ, साइकिल चलती रहती है, ठीक है ना। तो ये हमारा स्थैतिक घर्षण के बारे में हो गया, ठीक है। इसका आंसर क्या हो गया, ए ऑप्शन। आ जाइए आगे के क्वेश्चन देख लेते हैं कुछ।
ये भी देखिए FRICTION का क्वेश्चन है। कुछ FRICTION के क्वेश्चन मैंने पिछले उसमें जाकर के डिस्कस कर रखा है, फोर्स वाले चैप्टर में भी डिस्कस कर रखा है, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा, ठीक है ना। अब देखिए क्या कर रहा है, एक बड़े व्यावसायिक परिसर में मुख्य सड़क तक पहुंचने के चार रास्ते हैं। कोई व्यावसायिक परिसर है, वहां पे मुख्य सड़क तक जाने के चार रास्ते हैं। एक रास्ते में गीली मिट्टी है, दूसरे में पॉलिश किया हुआ संगमरमर है, तीसरे में ईंट है और चौथे में बजरी है, बजरी की सतह पड़ी हुई है। तेज वर्षा हो रही है और पहली कोई लड़की है मुख्य सड़क पर पहुंचना चाहती है, किस रास्ते पर उसके फिसलने की संभावना सबसे कम होगी? तो आप मुझे बताइए, गीली मिट्टी पे सबसे ज्यादा फिसलन होगी? आप लोगों ने तो ये रियल लाइफ में भी चीजें फेस किया होगा, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। ईंट इसको अभी रखते हैं, कह रहा पॉलिश किया गया संगमरमर, संगमरमर भी बहुत फिसलता है, इसका एक लास्ट ऑप्शन नीचे है। बजरी जो उसने दे रखा है बजरी, तो आप देखेंगे ना बजरी जो है तो बहुत ज्यादा खुरदरा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो FRICTION होगा सबसे अधिक होगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, सबसे अच्छा जो संभावना होगी उसके कम फिसलने की, तो वो डी ऑप्शन हो जाएगा बजरी पे, उस पे वो आसानी से जा सकती है, ठीक है ना। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, और एक बार अगर नहीं समझ में आता तो आप फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, थोड़ा लिखा ज्यादा है पर आसान है, ठीक है। आ जाइए आज का हम लोग लास्ट क्वेश्चन इसका डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। और <clears throat> अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कमेंट भी करके बताइएगा, ठीक है। आगे कह रहा है कि निम्नलिखित पर विचार कीजिए। कह रहा है खांचेदार टायर, ठीक है, स्नेहक, ठीक है, मशीनों के बाल बेयरिंग, उपरोक्त में से किसका किनका उपयोग घर्षण को कम करने में किया जाता है? बताइए, क्या घर्षण घटाने के लिए, कम करने के लिए टायर को खांचेदार बनाया जाता है? ये गलत बात है, खांचेदार बनाया जाता है घर्षण को बढ़ाने के लिए, तो ये ऑप्शन हमारा नहीं होगा। तो जहां जहां पे वन ऑप्शन है वो वो काट दो, तो फोर्थ वाला आंसर नहीं हो सकता और थर्ड वाला आंसर नहीं हो सकता। स्नेहक, तेल, ग्रीस, मोबिल ऑयल है, ये आंसर होगा हमारा। मशीनों के बाल बेयरिंग, ये भी हमने बताया कि घर्षण को कम करने के लिए किया जाता है। तो अब कौन सा ऑप्शन सही हो सकते हैं? दो और तीन दोनों, तो दो वाला भी नहीं होगा और ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सेकंड वाला, दो और तीन, ठीक है ना। आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कंटेंट को इकट्ठा करने में, क्वेश्चन को इकट्ठा करने में काफी टाइम जाता है और मेहनत लगती है। Thank you so much, फिर मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, take care.